असलाम अलेकूम मैं सब्या उसिंशेक आप देख रहे हैं प्रहार टाइम्स एक तरफ पुरे देश में क्रोना वाइरोस को रोकने के लिए सरकार तरहा तरहा के कदम उठा रहे हैं शुरक्षा के उपाय कर रही है लोगों को एडवाइजरी दी जा रही है के जानकारी के साथ सलह दी जा रही है के खासी और छीकते समय मूँ पर रुमाल रखे बार बार साबुन से हाथ दोए हाथों में सैनिटाइजर लगाए और मूँ पर मास्क पहने तो दूसरी तरफ कुछ लोग इसका गलत फायदा उठा रहे हैं मार्किट में नकली मास्क और नकली सैनिटाइजर बेच रहे हैं पिछले दो दिन में मूंबई में अलग-अलग इलाकों से लाखों रुपे के नकली मास्क और सैनिटाइजर पुलिस ने जब्त किया है कल मुंबई Crime Branch Unit 9 ने 25 लाख रुपे के मास्क और 3 ट्रक को जब्त किया है और एक पूरे गिरो को किरफतार किया है इस पूरे कारवाई में मुंबई पुलिस कमिशनर परंबीर सिंग के साथ महराश्टर के ग्रोह मंत्री अनिल देशमुग भी मौजूद थे वहीं दूसरी घटना में विले पारले पुलिस टेशन के इंस्पेक्टर राजेंदर काने को खबर मिली के कारगो एरिया के एक वेर हाउस में अवे तरीके से मास्क जमा करके रखे गए है इंस्पेक्टर काने ने अपनी टीम के साथ उस वेर हाउस पर छापा मार कर 200 बॉक्स बरामत किये जिन में 4 लाख मास्क थे बरामत किये गए मास्क की कीमत मार्किट में 1 करोड बताई जा रही है विले पारले पुलिस अब इस मामले में चार्च कर रही है ये मास्क कहां से आये है और इन्हें कहां भेजा जा रहा था प्रहार टाइम्स आपको सावधान करता है कि आप अपनी शुरक्षा के लिए मास्क और सैनिटाइजर देखकर खरीदे पहले चार्च करें कि ये मास्क और सैनिटाइजर असली है या नकली सावधान रहे शुरक्षित रहे तमाम ख़बरों को देखने के लिए देखते रही है प्रहार टाइम्स ताजा तकिन खबरों के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें